नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेहा। आज हम देखने जा रहे हैं The Batman की टीज़र। इस टीज़र में हमें इस मूवी के कोई से झलक दिखाई गए हैं। हमें ये मूवी रिलीज़ होने जा रही है अगले साल, वो है अक्टूबर 1, 2021। इस मूवी में Batman का कैरेक्टर निभा रहे हैं हमारे Robert Pattinson और Zoe Kravitz Catwoman का कैरेक्टर प्ले करने जा रही है। इस टीज़र में छोटे-छोटे क्लिप्स जोड़कर ऐसे हमें दिखाया गया है कि टीज़र देखे तो ऐसा लगता नहीं है कि हमें कुछ पता लग पाएगा या मूवी के बारे में अंदाज़ा होगा, लेकिन ये तो पता चल रहा है कि इस मूवी में The Batman में जो कॉमिक्स लिखे गए हैं, Batman के मिनी सीरीज जो कॉमिक्स है उनके, उन पर आधारित ऐसा लग रहा है। गौतम सिटी के डार्क नाइट, जिन्हें पहले एनिमी जैक नेपियर है, इनके साथ गुनाह के युद्ध चल रहा था, जो एक क्रिमिनल थे और एक जोकर में परिवर्तित होते हैं। डार्क नाइट जो है, जो भी क्राइम करते हैं, वो क्राइम करते वक्त जिन्हें लो, जिन लोगों ने भी उनको देखा है तो उन विक्टिम्स को वो मार देते हैं। टीजर में ऐसा भी दिखाया गया है कि सब क्रिमिनल्स, सारे लोग, सारे पुलिसमैन Batman के विरुद्ध जाते हैं और यहीं पे Batman का दिमागी संतुलन थोड़ा हड़बड़ जाता है, तो इसके कारण Batman क्रिमिनल्स के साथ हाथापाई होती है। तो यहाँ पे एक ज़बरदस्त फाइटिंग फाइट सीन दिखाई गई है जो बहुत ही ज़्यादा रोमांचक है। एक्चुअली ये टीजर देख के ऐसा लग रहा है कि Batman अपने आत्मा के ढूंढने की कोशिश में है और ये सब चलते चलते हमें Catwoman की एक झलक दिखाई जाती है। ये इसमें ऐसा भी दिखाया गया है कि सब लोग Batman के विरुद्ध जा रहे हैं और ये बात Batman को अंदर ही अंदर खाए जा रही है। इस मूवी के Director Matt Reeves है, इन्होंने Batman को ऐसा दर्शाया है कि ये Batman बहुत ही ज़्यादा होमली या ह्यूमनली भी बोल सकते हैं और ये ग्राउंड टू अर्थ है। हालांकि इनके पहले ऐसे मूवीज में ये ऐसे नहीं थे। और हमें ऐसे भी र्यूमर सुनने आए हैं कि जॉनी डेप, जो पायरेट्स ऑफ the Caribbean में पायरेट रहे हमारे, वो जोकर का कैरेक्टर निभाने जा रहा है, जो कि डीसी फैंस को बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मूवी देखने के लिए और उत्साह करता है। इस मूवी के प्रोडक्शन हाउस है डीसी फिल्म्स और वार्नर ब्रोज। एक्चुअली इस मूवी में ऐसा भी दिखा है कि Batman पहली बार अपना वॉइस रिवील कर रहे हैं, तो यही वजह है कि Batman के फैंस, बल्कि सिर्फ Batman के फैंस ही नहीं, बाकी सारे जो लोग भी लाइक Batman को जानते हैं या उनके चाहते हैं, उन्हों उनको भी ये मूवी देखने के लिए उत्साह करता है। ये मूवी ना ही सिर्फ Batman के फैंस के लिए, बल्कि जिन्होंने भी ये टीजर देखा उन सारे लोगों को एक सस्पेंशन में लाके रख देती है। ये मूवी ना ही सिर्फ Batman के फैंस के लिए एक रोमांचक या सरप्राइजिंग रहेगा, बल्कि सारे लोगों के लिए जिन्होंने भी ये टीजर देखा है। ये मूवी रिलीज़ होने जा रही है 2021 में, तो ये 2021 दिख-, दिखाते हुए लास्ट को एक क्वेश्चन मार्क भी दिखाया है, तो हमें इनका, इसका बहुत इंतज़ार रहेगा, इसका मतलब क्या है। तो ये मूवी The Batman रिलीज़ होने जा रहे है अक्टूबर 2021 में, पहले अक्टूबर को। तो हम ये आशा करते हैं कि ये मूवी बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होगा। तो अगर मेरे REVIEW आपको पसंद आए तो लाइक कर दो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ऐसे रिव्यूज़ आने वाले हैं, इसके लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।